खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और First India News को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, स्वागत है आपका Big Fight Live में। आपके साथ मैं हूं Shweta Mishra. ये कमी है या प्रक्रिया ही ऐसी है कि Vaccine तो खत्म होने की कगार पर है और विवाद की डोज शुरू हो चुकी है? कहीं कोई लूप होल रहा है या राजनीति की जा रही है? ये बड़ा सवाल है जो इन दिनों Vaccine को लेकर सियासी गलियारों में गूंज रहा है। हर किसी की जुबान पर यही बात है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जो कोरोना जैसी महामारी के खात्मे के लिए बनाई गई भारतीय Vaccine देश में ही कैसे कम पड़ रही है, जबकि हम दूसरे देशों को भी Vaccine की सप्लाई कर रहे हैं। आखिर कहां कमी रह गई है? इसी को लेकर आज हम बहस करेंगे कि आखिर क्या है मर्ज़े टीका।
वैक्सीनेशन करने के लिए स्टाफ भी पर्याप्त मौजूद है और Vaccine लगाने वाले भी तैयार हैं। अगर नहीं है हमारे पास तो Vaccine नहीं है।
जैसी केंद्र की अपेक्षा थी पूर्ति हुई नहीं, अब डिमांड बढ़ गई, तो मोटे तौर पर डिमांड और सप्लाई का नियम यहाँ भी लागू होता है, तो Rajasthan अछूता कैसे रहेगा। तो ये केंद्र की भी चिंता है कि समय पर वैक्सीनेशन सबकी पूरी हो।
तो सुना आपने, एक और जहां चिकित्सा मंत्री कह रहे हैं कि Vaccine की पहली डोज खत्म हो गई है और केंद्र सरकार की ओर से सप्लाई नहीं की जा रही है, वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Satish Poonia का कहना है कि प्रक्रिया ही ऐसी है और डिमांड सप्लाई वाला नियम लागू होता है। तो चलिए इसी मुद्दे पर बात करते हैं कि आखिर हकीकत क्या है। हमारे साथ बेहद खास मेहमान जुड़े हुए हैं, उनसे रूबरू करा दें आपको। हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक मिथिलेश जैमिनी जी हैं, बीजेपी नेता एस एस अग्रवाल जी हमारे साथ हैं और साथ ही कांग्रेस नेता डॉक्टर प्रदीप चतुर्वेदी जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का Big Fight Live में। शुरुआत प्रदीप जी आपसे ही करते हैं। चिकित्सा मंत्री कहते हैं कि Vaccine खत्म हो चुकी है, जो थोड़ी डोज हमने डिजर्व प्रिजर्व रखी है वो सिर्फ इसलिए क्योंकि जिन्हें सेकंड डोज देना है वो बेहद जरूरी है और इसलिए नए लोगों को Vaccine लगाने के लिए अभी रोक दिया गया है। अब सवाल ये उठता है कि प्रदेशाध्यक्ष तो कह रहे हैं कि प्रक्रिया है, डिमांड सप्लाई बढ़ गई, इस वजह से ऐसा हो रहा है, क्या हकीकत है? क्योंकि केंद्र सरकार की तरफ से भी ये साफ कहा गया कि ये अफवाह है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
देखिए, अभी जो बयान आपने दिखाया पूनिया जी का, उसमें साफ साफ वो कह रहे हैं कि डिमांड बढ़ जाने की वजह से ये कमी हो रही है।
जी हम्म
अभी इससे पहले raghu sharma जी हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी ने बयान दिया, वो साफ कह रहे हैं कि हमने करीब छियासठ हज़ार Vaccine की डिमांड की थी पहली स्टेज पर, लेकिन उसमें से उनतीस हज़ार जो डोज ये उनको मिल पाई हैं, उनतीस लाख सॉरी, और उसमें से आप देखेंगे बाईस लाख अब तक लग चुकी हैं और दो लाख आर्मी को प्रायोरिटी के तौर पर दे दी गई हैं।
लाख।
तो जो प्रायोरिटी सेक्टर्स थे जिनको ये Vaccine लगा दी गई है, उसके बाद ये बात सही है कि कोरोना संक्रमण एक बार वापस आकार लेने लगा है, तो ये प्रिजम्पशन मानते हुए राज्य सरकार ने पाँच तारीख को ही केंद्र सरकार को पत्र लिखा, चीफ सेक्रेटरी ने पत्र लिखा, खुद raghu sharma जी स्वास्थ्य मंत्री जी ने वहां के हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन जी से बात की और स्थिति अवगत करा दिया। अब सवाल यह है कि दक्षता प्रबंधन को लेकर के तो Rajasthan सरकार की वाहवाही पहले भी हो चुकी है, दक्षता में और सरकार के स्टाफ के लेवल पर कोई कमी नहीं रही है। सवाल यह है कि अगर वैक्सीनेशन केंद्र सरकार नहीं देगी तो हम ये कैसी प्रक्रिया कर पाएंगे। हमारे पास बहुत ही अल्प मात्रा में अभी वो वैक्सीन मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद हमें चिंता इस बात की कि हमारा ये जो सफल कार्यक्रम चल रहा था टीकाकरण का, अगर हमें वैक्सीन समय पर नहीं मिली तो ये टीकाकरण अभियान हमारा सब सफल नहीं हो पाएगा। हमारी विशेष चिंता ये है और चूंकि संक्रमण बढ़ रहा है तो हमें इसकी बहुत ज़रूरत है। सरकार को बार बार कहा जा रहा है, मुख्यमंत्री स्तर पर भी बातचीत की जा रही है, लेकिन सिर्फ ये बात कह देना कि Rajasthan में कमी है और हम कर रहे हैं, डिमांड कर रहे हैं।
लेकिन जानबूझकर ये कोई क्यों करेगा प्रदीप जी? जानबूझकर केंद्र सरकार भी, क्योंकि क्योंकि केंद्र सरकार के पास तो पूरे देश की जिम्मेदारी है, हर एक राज्य की जिम्मेदारी यहाँ पर है। वो उनकी तरफ से, स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से यही कहा गया है कि हमारी नजर हर राज्य पर है, हमने जो डोज दी है वो खत्म होने से पहले हम दूसरी भी पहुंचाएंगे। फिर ये राजनीति और ये सवाल क्यों?
श्वेता जी, ये कहने में और करने में फर्क हो रहा है।
हाँ
आप मुझे बताइए कि जब देश में इसकी डिमांड बढ़ रही है और जनता को चाहिए तो फिर इसको निर्यात करने की अभी प्राथमिकता क्यों तय की गई है?
जी,
जो आप विदेशों को दे रहे हैं, आप वाहवाही लूटने की तो प्राथमिकता आपकी है, लेकिन देश में जिस समाज को, जिस वर्ग को इसकी आवश्यकता है वहां शॉर्टेज हो रही हो तो इस तरह के प्रबंधन का क्या मतलब है?
चलिए बिल्कुल। और आपने भी जो सवाल उठाए हैं, बीजेपी नेता एस एस अग्रवाल जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अग्रवाल जी, अब आपने सुना प्रदीप जी ने क्या कहा, डिमांड बढ़ गई है, सप्लाई होनी चाहिए, बार बार कहा जा रहा है, लेकिन इंटेंशनली तो ऐसा हो नहीं सकता कि केंद्र सरकार जानबूझकर न दे, क्योंकि उनकी तरफ से कहना है कि हमने एक्स्ट्रा में ही दिया हुआ, जैसे ही खत्म होगी उससे पहले हम Rajasthan में भी वो उपलब्ध कराएंगे, और अभी खत्म नहीं हुई है वैक्सीन प्रदेश में। क्या वजह है कि इस पर अब राजनीति हो रही है, बयानबाजी हो रही है, सवाल उठ रहे हैं?
मैं मैं आपको बताऊं, आज बिल्कुल
जी।
सरकार और कांग्रेस पर्टिकुलरली हमेशा इसी प्रकार की सियासी बातें करती रहती है और वो चाहती है कि किसी भी प्रकार से मैं केंद्र सरकार को दोष देती रहे, जबकि आपको इनको ये मालूम होना चाहिए कि केंद्र सरकार ने अभी तक सबसे ज़्यादा वैक्सीन की डोज Rajasthan के अंदर भिजवाई है, जबकि और भी प्रदेश हैं, केवल केंद्र सरकार को Rajasthan को ही नहीं देखना है।
हम्म हम्म
अभी तक जो यहाँ पर इन्होंने इसी प्रकार की सियासी कार्रवाई जब वैक्सीनेशन चालू हुआ था जब भी की थी कि पाँच लाख डोज आ गई थी और इन्होंने जब तक पाँच लाख डोज और नहीं आई, जब तक इन्होंने वैक्सीनेशन चालू नहीं किया था कि हमारे पास पहले सेकंड डोज को भिजवाएंगे जब ही देंगे, जबकि केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को ध्यान में रखते हुए और सेकंड फेज का टीकाकरण जो चालू किया है वो खुद कह रही है कि जून तक हमको तीस करोड़ लोगों के लगाना है और उसका उसी प्रकार से पूरा का पूरा एक चार्ट और प्लानिंग तैयार की गई है, जबकि ये सरकार हमेशा इसी प्रकार की सियासी हरकतें करती रहती है जो कि इनको शोभा नहीं देता है।
हम्म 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 लेकिन अग्रवाल जी, एस एस अग्रवाल जी, चलिए आपने आपने प्रदेश की सरकार पर सवाल उठाए, एस एस अग्रवाल जी आपने प्रदेश की सरकार पर सवाल उठाए, लेकिन एक बात बताइए जरा, उनका ये चिंता करना भी तो लाजमी हो जाता है।
इन सियासी हरकतों को बंद होना चाहिए और इनको
उनका कहना ये है कि सेकेंड डोज, सुनिए, ठीक है ठीक है अग्रवाल जी, आप बात भी सुनिए, हाँ
मैंने सवाल नहीं उठाए, मैंने हकीकत कही है। और जो सेकंड डोज पड़ी हुई है यहाँ पर समुचित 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 स्टॉक रखा हुआ है, उसको लगा नहीं रहे।
हम्म लेकिन उनका कहना यह है कि अगर डोज नहीं आई तो सेकेंड डोज लगाना जरूरी हो जाएगा जिनको फर्स्ट डोज लग चुकी है, और ऐसे में उनको प्रिजर्व रखा गया, उसके अलावा नए लोगों को डोज देने के लिए वैक्सीन नहीं है। ये सवाल है और ये चिकित्सा मंत्री ने कहा है आज।
ये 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 इसी इसी तरीके के जो है ना कोल कल्पित विचार करते रहते हैं, सोचते रहते हैं।
हम्म हम्म
केवल ये सोच इनका ये होता है कि किसी भी तरीके से हम केंद्र सरकार को, मोदी सरकार को हम कटघरे में खड़ा करते रहे,
हम्म
आप राजनीतिक
हम्म
जिसका कि कोई
बात मत कीजिए,
हम्म
औचित्य ही नहीं होता है।
आप चिकित्सक हैं, आप
ठीक है,
जो है उसको लगाओ, लगातार आ रही है,
राजनीतिक बात मत कीजिए, आप चिकित्सक के नाते बात
हम्म
केंद्र सरकार अपने यहाँ थोड़ी रख लेगी
कीजिए कि यह सप्लाई करने की जिम्मेदारी केंद्र
चलिए
उसको।
सरकार
ठीक है
जबकि
की है या नहीं।
ठीक है, हाँ
सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो वैक्सीन सप्लाई करी गई है वो राजस्थान में लगाई गई है, राजस्थान में भेजी गई है।
हम्म देखिए राजस्थान में भेजी गई और पूरे देश
तो उसका बहुत बड़ा फंक्शन
इनसे पूछो कि और
में, देखिए
राजस्थान सरकार ने लगा भी दिया है,
प्रदेशों के अंदर कितनी भेजी है और राजस्थान में कितनी भेजी है।
पूरे देश में सबसे ज्यादा अगर वैक्सीनेट कहीं लोग हुए हैं, जिनको सबसे ज्यादा वैक्सीन लगी, वो भी राजस्थान ही है। राजस्थान इस मामले में अव्वल है और चिकित्सा मंत्री ने आज इसे लेकर बात भी कही है।
राजस्थान ही है।
मिथिलेश जी, दो अहम बातें हैं। देखिए, सैंतीस लाख इकसठ हजार वैक्सीन राजस्थान को दी गई है केंद्र सरकार की तरफ से कहा जा रहा है, चौबीस लाख से ज्यादा यहाँ पर लग चुकी है। चिकित्सा मंत्री की चिंता यह है कि जिनको फर्स्ट डोज मिल चुकी है उनको सेकंड डोज भी देना जरूरी है, और इसलिए अगर खत्म हो जाती है, एक मिनट एस एस अग्रवाल जी वापस आपके पास आएंगे सर, सर वापस आपके पास आएंगे अग्रवाल जी, अग्रवाल जी वापस आपके पास आएंगे सर, पहले एक और रिएक्शन सुनिए, मिथिलेश जी भी हमारे साथ हैं।
तेईस लाख, मैं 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 बताऊं, आज की आज की तारीख तक केवल तेईस लाख केवल तेईस लाख छब्बीस हजार लगी है।
एक तो ये बात कही जा रही है जो आंकड़ों के जरिए कहा जा रहा है, दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र में भी इससे पहले सवाल उठे थे कि वहां पर वैक्सीन खत्म हो गई है और केंद्र सरकार द्वारा पहुंचानी जाए। अब इस मामले को कैसे देखें, क्या वाकई में इस मुद्दे को लेकर राजनीति हो रही है या प्रक्रिया है और इसलिए प्रक्रिया के तहत ही ये पूरी प्रोसेस जारी है जो होनी चाहिए इस इस मामले को लेकर, खासतौर से वैक्सीन को लेकर?
देखिए श्वेता जी, वैक्सीन को लेकर जो पॉलिटिक्स की जा रही है उसके पीछे बहुत गहरा राज है।
जी।
जोधपुर का आदमी जोधपुरी सूट और वहाँ का मेहरानगढ़ के लिए फेमस नहीं है। पॉलिटिकल जो व्यूज होते हैं, पॉलिटिकल हवाएं जो चलती हैं, उनको भांपने भी माहिर होते हैं।
हम्म जी।
पिछले दिनों राहुल गांधी ने एक बयान दिया कि ज्योतिरादित्य सिंधिया वाला, उसके बाद आज ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सुबह जो ही टिप्पणी की, उसके बाद नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि राजस्थान में सचिन पायलट को आप सी एम बना दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद ये राजनीति गर्मा गई।
हम्म
Corona Vaccine कम है या नहीं है ये तो छोड़िए, ये सबसे बड़ा अहम मुद्दा है कि एक सोशल मीडिया पर एक वार शुरू हो गया कि सचिन पर सितम राजे पर रहम, ये एक नई कहानी शुरू हुई जो एक दिन पहले वसुंधरा राजे का बर्थडे था, उसके बाद राहुल गांधी का जो बयान आया और उसके बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया का सुबह बयान आया, उसके बाद कांग्रेस में अंदरूनी हलचल मच गई और उस डैमेज को कंट्रोल करने के लिए ये एक कोरोना का वैक्सीन का एक ड्रामा क्रिएट किया गया।
हम्म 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 हम्म
जब सैंतीस लाख एक लाख तो खराब ही कर दिया आपने।
हम्म हम्म
आप कह रहे हो हमारे पास बफर स्टॉक है, बिल्कुल रखने की पूरी व्यवस्था है, एक लाख डोज कैसे खराब हो गई?
हम्म हम्म
और सैंतीस लाख आपके पास डोज है और एक प्रोसेस है। आज गोविंद डोटासरा जी ने कहा कि उन वैज्ञानिकों ने जब दवा बनाई वैक्सीन तो मोदी जी ने सात एंगल से फोटो खिंचवाई।
हम्म
किसानों की चिंता नहीं है, अब आम जनता की चिंता नहीं है। अगर उनको चिंता नहीं होती, इस मामले में ईमानदारी से काम करने की जरूरत जरूरत है, क्योंकि आम आदमी की जान से जुड़ा हुआ मुद्दा है।
हम्म बिल्कुल।
राजनेता इस मुद्दे पर भी अपनी सियासी गोटियां सेक रहे हैं। ये बड़ा दुर्भाग्य है राजस्थान का, क्योंकि राजस्थान में ऐसी नकारात्मक राजनीति की कभी अपेक्षा नहीं की गई जो मानव जीवन से जुड़ी हुई है।
हम्म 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 हम्म
आप वैक्सीनेशन कर रहे हो, ये कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो। दूसरी तरफ आप देखिए कि छह स्टेट वहां से आने वाले लोगों के लिए आर टी पी सी आर का टेस्ट बहत्तर घंटे पहले करवाया गया है।
करवाएगा।
आप रेलवे स्टेशन पर चले जाइए, मात्र एक जांच का केंद्र है, सिंधी कैंप पर कुछ भी नहीं है। तो आप कागजी बयानबाजी क्यों कर रहे हैं?
हम्म
अगर आपको वाकई डर लग रहा है तो आप क्यों नहीं उसको प्लान को एग्जीक्यूट कर रहे हैं?
हम्म
सबसे बड़ी कमी क्या है कि जो ब्यूरोक्रेट्स है वो बेलगाम हो चुके हैं।
हम्म
वो नेता तो अपनी घोषणाएं कर देते हैं, उनको एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे।
हम्म
रेलवे स्टेशन पर कोई चेक नहीं है। और सियासी सूबा है, किसान के बाद कोरोना को जो विपक्षी दल है वो थिंक टैंक उनका निकल के आया है कि अगर किसान के साथ Corona Vaccine को जोड़ दिया जाए तो आम जनता भी जुड़ जाएगी किसान के साथ, क्योंकि हर आदमी को अपनी जान की परवाह।
हम्म हम्म
तो एक इमोशनल इश्यू है और इसको कैश करने के लिए केवल कांग्रेस ही काम नहीं कर रही है कि वाम दल वामपंथी और उद्धव ठाकरे सब काम कर रहे हैं।
ठीक है। यानी आप कह रहे हैं कि सरकार की मंशा नहीं है, सरकार, हाँ ठीक है।
तो ये एक बड़ी सियासी एक
तो अगर पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र से भी ये बातें उठी और ये सवाल उठाए गए तो ये, ये भी पॉलिटिक्स, ये भी हम बोलेंगे राजनीति।
ये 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 उठाएंगे ये उठाएंगे यही तो राजनीति, यही तो है।
हाँ
कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, लेकिन सच्चाई तो ये मानिए कि पूरी दुनिया में वैक्सीन के नाम पर कुल मिला के इंडिया को क्रेडिट मिला है।
हम्म हम्म
अब देरी हो रही है, ये हो रही है, कई देशों में तो अभी शुरू ही नहीं हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
तो कुल मिला के इंडिया आज बहुत आगे वैक्सीनेशन के मामले में, तो इसको क्रेडिट देना चाहिए, एक सकारात्मक सोच।
हम्म
इसको वोटों की फसल काटने के लिए वैक्सीन का उपयोग करने की जो साजिश चल रही है पूरे देश में, विपक्षी दल वो इस पर ना करे, क्योंकि जनता भी इसे स्वीकार नहीं करेगी।
ठीक है प्रदीप जी, हाँ नहीं करेंगे बिल्कुल। प्रदीप जी देखिए, कोरोना महामारी से निकला है पूरा देश, उसमें कि, किसी ने बीजेपी या कांग्रेस नेता या जनता या कौन क्या है ये नहीं देखा। इस महामारी से जब लड़ना था सब एकजुट हुए, एक साथ हुए। वैक्सीन का इंतजार था, वैक्सीन आती है, वैक्सीन की डोज भी यहाँ पर मिलती है, हर एक स्टेट में भेजी जाती है पूरी वैक्सीन। अब सवाल जो बार बार उठ रहा है और जो आज जिसे लेकर बहुत मुद्दे उठ बन रहा है, राजनीति हो रही है, बयानबाजी हो रही है, जो डोज है उसे क्यों ना दी? ये तो जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है। ऐसी स्थिति आएगी ही नहीं कि खत्म हो जाए, किसी को दूसरी डोज ना मिल पाए और केंद्र सरकार यहां पर भेज ना पाए। तो जिम्मेदारी तो मेन हो जाती है केंद्र सरकार की कि वहां से स्वास्थ्य मंत्रालय से आपको भेजे। यहां पर कितने लोग वैक्सीनेट होते हैं ये राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। तो जब प्रिजर्व करके रखा हुआ है तो क्यों ना उसको इस्तेमाल किया जाए, जब तक लास्ट मोमेंट नहीं आता है कि बिल्कुल खत्म होने की कगार पर, और तब तक वो नहीं आती, तब फिर सवाल कर सकते हैं कि हमने कितने पहले से कहा था और केंद्र सरकार ने अब तक नहीं भेजा। अभी तो है।
देखिए, जो वैक्सीन हमको मिली है उस वैक्सीन का दक्षता के साथ राज्य सरकार ने उसका उपयोग किया है।
हम्म हम्म
अब आप देखिए, जैसे चिकित्सक अग्रवाल साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा कि साहब पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में भी ये समस्या आ रही है।
जी, हम्म
सवाल यह है कि जो गैर भाजपा सरकारें हैं वहां ये समस्या क्यों खड़ी हुई है? इसका मतलब राजनीतिक उद्देश्य वही है कि जिन सरकारों को लोकप्रियता मिल रही है इस मैनेजमेंट, उसका मतलब यही है कि जिन जो जहां सरकारें हैं बिना बीजेपी की उनको आप डिस्पेंस करें।
नहीं, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, ये गलत नाम ले रहे हैं।
नहीं नहीं, ये ये अग्रवाल जी ने नहीं कहा, महाराष्ट्र पश्चिम बंगाल,
ये अग्रवाल जी ने भी मेंशन किया अपने
देखिए
लेकिन लेकिन
भाषण में कि साहब भाजपा और बंगाल की
देखिए श्वेता जी
हाँ,
बात हो रही है।
श्वेता जी
लेकिन सवाल वहां से भी उठे थे कि वहां पर भी कमी की बात आई थी, कमी की बात आई है और अब Rajasthan में ये बात उठ रही है। जी हाँ,
पांच तारीख को सरकार ने सूचित कर दिया, ऐसे संदेश दिया है केंद्र सरकार को।
श्वेता जी जब Rajasthan में ashok gehlot जी की सरकार बनी थी
हम्म
हर्षवर्धन जी से बात हुई है चिकित्सा मंत्री की,
और जो उर्वरक है,
हम्म
उसके बाद आज नौ तारीख तक चार दिन में कोई हरकत नहीं है, कोई सप्लाई की बात नहीं हो रही है।
जो डी ए पी खाद है,
हम्म
देखिए
सिवाय ये कहा जा रहा है कि हमारे पास बहुत स्टॉक है, चिंता करने की दरकार नहीं है, हम निगरानी कर रहे हैं।
वो तो ये कह रहे वो तो ये कह रहे हैं प्रदीप जी, प्रदीप जी
तो इससे तो काम होने वाला नहीं है।
नहीं, अरे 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 आप आप क्या बातचीत कर रहे हो? आप रोज लेटर लिखते रहोगे, आपके पास जिस प्रकार की प्लानिंग दे रखी है उसके अंदर किसी तरीके से कमी थोड़ी करी गई है।
हम्म
आप हमारी दक्षता पर टिप्पणी मत कीजिए। ये आपके प्रधानमंत्री ने हमको शाबाशी दी है कि Rajasthan राज्य में इस कोरोना के संक्रमण काल में जितना काम अच्छा इस प्रदेश में हुआ है कहीं नहीं हुआ है,
प्रदीप चतुर्वेदी जी, प्रदीप चतुर्वेदी जी, देखिए प्रधानमंत्री तो सबके हैं, आपके भी हमारे भी, तो आपके
आप फिर अरे काम किया इसलिए
तो उन्होंने
प्रधानमंत्री तो बोलने की जरूरत नहीं।
शाबाशी दे रहे हैं, अरे काम किया इसलिए शाबाशी दे रहे
हमको शाबाशी दी है। ये टीका टिप्पणी करने वाले कौन होते हैं?
चलिए ठीक है, ठीक है, हम्म
हैं या इसलिए दे रहे हैं कि इस प्रकार के पत्र लिखो,
काम अच्छा हुआ है,
चलिए एस एस अग्रवाल
देखिए
वहां काम अच्छा हुआ है
जी,
इस प्रकार के
इसलिए वहां शाबाशी
प्रदीप जी एक मिनट,
पत्र लिखने के लिए
मिल रही है।
एक मिनट
और
शाबाशी थोड़ी दे रहे हैं।
सर, ठीक है प्रदीप जी बात भी सुनिए,
अब आपसे कहा जा रहा है कि आप सप्लाई कीजिए।
देखिए
प्रदीप जी, प्रदीप जी एक मिनट, मिथिलेश जी आपके पास भी लौटेंगे। सी एम एच ओ नरोत्तम शर्मा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जो व्यवस्थाएं देखते हैं, जिन्हें ज्यादा जानकारी उनसे ही हम अपडेट लेते हैं। नरोत्तम शर्मा जी, देखिए सवाल जो वैक्सीन खत्म होने को लेकर है, सेकेंड डोज लोगों को नहीं मिल पाएगी, नए लोगों को नहीं लगा पाएंगे, हकीकत क्या है जरा वो आप बताइए। जो चिकित्सा मंत्री ने आज कहा वो हकीकत है या कुछ और? नरोत्तम शर्मा जी।
देखिए, जिस तरह से वैक्सीन की हमें आपूर्ति हो रही है, कल हमारे कल हमारे पास पच्चीस हजार एक्स्ट्रा हमारे पास कोविशील्ड वैक्सीन बाहर से हमारे पास आ गई थी, हमारे पास जयपुर को उपलब्ध करा दी गई थी कोविशील्ड की।
जी जी हम्म
इसके अतिरिक्त हमको आज दस हजार वैक्सीन कोविड कोवैक्सीन की प्राप्त हुई है। इसके अतिरिक्त हमारे छत्तीस सौ कोवैक्सीन पहले से रखी हुई है।
हम्म
हमारी कोविशील्ड की लगभग दस से बारह डोज दस से बारह हजार डोज हमारे हमारे पाइपलाइन में मौजूद है।
हम्म
इसलिए आगामी एक दो दिन में हमारे पास वैक्सीन की कोई कमी नहीं है। तो हम अगले एक से दो दिन तक आराम से हम वैक्सीनेशन प्रोग्राम चला सकते हैं।
हम्म
तब तक वैक्सीन की आपूर्ति लगातार सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा Rajasthan गवर्नमेंट को की जाती है।
हम्म
हमें उम्मीद है कल तक नहीं हमको वैक्सीन डोज हमें प्राप्त हो जाएगी।
जी नरोत्तम जी, एक बात जो कही जाती थी कि आज मंगलवार को जो नए लोग हैं उनको डोज नहीं दी गई है, जिनकी सेकेंड डोज थी उन्हें ही दिया गया, क्या सच्चाई है इस बात पर, या जिस तरह से लगातार वैक्सीनेशन की प्रक्रिया चल रही है प्रदेश में वो निरंतर अभी भी जारी है, आज भी कायम रही वो?
देखिए, प्रथम डोज और सेकंड डोज के अंदर काफी अंतर आ गया था हमारे को, अतः हमारे लिए बहुत आवश्यक था कि जिनको प्रथम डोज लगाई लगाई जा चुकी है वो अट्ठाईस दिन के बाद सेकंड डोज लगाया जाना बहुत आवश्यक है।
हम्म जी।
इसलिए आज हमने प्लानिंग इस तरह से की थी कि मैक्सिमम सेंटर पर हम लोगों को सेकंड डोज लगा सकें।
हम्म
इसके अतिरिक्त कई सेंटर पर हमने प्रथम डोज भी लगाई है। बहुत सारे सेंटर हमारे प्रथम डोज के भी चले हैं आज, पर मैक्सिमम सेंटर हमने सेकंड डोज के चलाए हैं।
हम्म हम्म यानी आप ये कह रहे हैं कि आने वाले दो दिन यानी कल परसों में भी पर्याप्त वैक्सीन है, आराम से हर किसी को लगाई जा सकती है, यानी सेकेंड डोज भी दी जा सकती है, फर्स्ट डोज भी दी जा सकती है और कल तक में और भी वैक्सीन भेजी जा सकती है स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से। आप ये कहना चाह रहे हैं कि एक दो दिन में कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई बहस की जरूरत नहीं है इस पर?
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है।
नहीं नहीं, ऐसी कोई टेंशन नहीं है। हमें पूरी हमें पूरी जानकारी दी गई है।
हम्म
हमें कल तक और वैक्सीन प्राप्त हो जाएगी।
हम्म हम्म
वैक्सीनेशन प्रोग्राम में कोई परेशानी नहीं आएगी आज किसी को भी।
हम्म हम्म
और वैक्सीन प्रोग्राम जिस तरह चला चला जा रहा है Rajasthan में, हम भारत में सिरमौर हैं और इसी तरह वैक्सीन लगातार वैक्सीन प्रोग्राम हमारे Rajasthan में चलाया जाएगा।
हम्म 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 नरोत्तम जी, एक और फिक्र थी जो चिकित्सा मंत्री ने दर्ज की कि जिस तेजी के साथ Rajasthan आगे बढ़ रहा है, लोगों को वैक्सीन दे रहा है, वैक्सीनेट कर रहा है और ऐसे में पूरे देश में अव्वल है, नंबर वन पर Rajasthan है और ये रफ्तार धीमी नहीं होगी। आप मानते हैं कि जिस तेजी के साथ शुरुआत हुई है उसी गति से आगे बढ़ रहा है Rajasthan वैक्सीनेशन में?
बिल्कुल, हमने एक मार्च के बाद जिस तेजी से हमने वैक्सीनेशन किया Rajasthan में, वो पूरे भारत देश में मिसाल है।
हम्म
अकेले जयपुर में लगभग पच्चीस हजार पच्चीस हजार वैक्सीनेशन रोज हो रहा है।
जी।
बड़ी अच्छी बात है, हमें बड़ी खुशी है, हमें उत्साहित है कि लोग बाग आ रहे आगे आ रहे हैं और वैक्सीन करा रहे हैं।
हम्म
वैक्सीनेशन चूंकि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा उपलब्ध कराई जाती है, तो हमें कल तक और नई डोज प्राप्त हो जाएंगी, उस आधार पर हम आगे का वैक्सीन प्रोग्राम चला सकेंगे।
हम्म हम्म चलिए ठीक, बिल्कुल। नरोत्तम जी हमारे साथ बने रहिए आप। मिथिलेश जी, अब एक बात तो क्लियर कर दी नरोत्तम शर्मा जी ने कि कोई ऐसी ना तो स्ट्रेस की बात, ना बयानबाजी की जरूरत, ना बहस करने की जरूरत है, कल तक और वैक्सीन आ जाएगी और जिस तेजी से चल रहा था प्रक्रिया ये वो आगे भी चल रही है।
देखिए, मोदी जी के पास पच्चीस के पच्चीस एम पी Rajasthan की जनता ने चुन के भेजे हैं और मोदी जी पॉलिटिकली बहुत स्मार्ट आदमी है, तो वो चाहते हैं कि जो एक नारा गूंजा था कि मोदी तुझसे बैर नहीं, वो कायम रहे और ऐसा कोई भी केंद्र सरकार का काम हो उसमें वो Rajasthan को पीछे नहीं रखना चाहते।
जी। हम्म हम्म
ऐसे ही जब मुख्यमंत्री ashok gehlot ने शपथ ली थी, उसके बाद डी ए पी खाद को लेकर, यूरिया खाद को लेकर एक बहस छिड़ गई थी कि Rajasthan को यूरिया खाद कम दिया जा रहा है, डी ए पी खाद कम दिया जा रहा है।
हम्म हम्म
जब उसकी सच्चाई का पता चला कि Rajasthan को सबसे ज्यादा दिया गया, तो ऐसा नहीं है कि जो दिल्ली में बैठे लोग हैं वो Rajasthan की उपेक्षा कर रहे हैं।
हम्म हम्म ज्यादा दिया जाए। हम्म
हो सकता है अन्य मामलों में, पैसों के मामले में जो आर्थिक संकट है उसके मामले में मैं नहीं कहना चाहता, लेकिन जो आम जनता को राहत मिलनी चाहिए, चाहे आप आयुष्मान योजना थी वो Rajasthan में लेट हुई राजनीति की वजह से, और आज उसमें एक बड़ा पेच आ गया।
हम्म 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 ठीक हम्म हम्म
कि जो यहाँ पे बीमा कराएगा पांच लाख का, वो Rajasthan के अस्पतालों में ही इलाज करा पाएगा। अगर मजदूरी करने वो दिल्ली गया तो वहां उसका उपचार नहीं हो पाएगा।
वहां नहीं करा पाए।
तो आप ऐसा मत करिए राजनीति के चलते कि आम आदमी के हितों पर चोट आए।
हम्म हम्म ठीक है,
ये सब राजनीतिक दलों को सोचना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल अहम है ये। और क्योंकि वक्त भी खत्म हो रहा है, एक लास्ट कमेंट जरूर चाहेंगे प्रदीप जी और अग्रवाल जी, आप दोनों से। प्रदीप जी, अब तो कोई, क्योंकि अब जब नरोत्तम शर्मा जी कह रहे हैं तो किसी तरह की कोई बयानबाजी की जरूरत नहीं है।
नहीं, बयानबाजी का सवाल ये नहीं, सवाल यह है कि सरकार की जिम्मेदारी है कि वो अपने भविष्य की कार्यक्रम योजनाओं को निष्पादित करने के लिए अपना काम करती रहे।
प्रदीप जी। हाँ हाँ हम्म हम्म
और चूंकि दक्षता के साथ सरकार ने काम किया है तो हमारी जिम्मेदारी है कि वैक्सीनेशन का ये जो टीकाकरण का जो स्टॉक है वो समय पे हमारे पास पूरा रहना चाहिए, क्योंकि हमको लग रहा है कि कोरोना संक्रमण अगर फैला तो हमारे पास पूरे संसाधन और सारी टीका व्यवस्था होनी चाहिए।
हम्म चलिए बिल्कुल हम्म हम्म
सरकार उसमें प्रयासरत है और मैं समझता हूँ कि दक्षता चौबीस घंटे मुख्यमंत्री जी की और चिकित्सा मंत्री की मॉनिटरिंग हो रही है, उसका सतत प्रयास हो रहा है और उसमें समझता हूँ कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
नहीं बिल्कुल, देखिए प्रोसेस में और बिल्कुल इसमें इसमें कोई सवाल नहीं, इसमें कोई सवाल उठना भी नहीं चाहिए जिस तेजी के साथ, क्योंकि बेहतर हो रहा है इसलिए तो अव्वल है Rajasthan. एस एस अग्रवाल जी, एक लास्ट कमेंट सर, क्योंकि नरोत्तम शर्मा जी ने तो क्लियर किया है कि कल तक और डोज आ जाएगी और ये प्रक्रिया जारी है, कुछ भी रुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
हाँ, मैं केवल इतना कह
जी
मैं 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 मेरी आज भी दिल्ली बात हुई थी और दिल्ली बात होने पे उन्होंने बताया था कि ये सफिशिएंट डोज और जिस प्रकार से परसेंटेज के हिसाब से जो डो वैक्सीन भिजवाई जा रही है उसमें Rajasthan को सबसे ज़्यादा भिजवाई गई है और इस प्रकार से ये जो संदेह करके और सियासत कर रहे हैं वो गैर जरूरी है।
हम्म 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 चलिए
जितनी भी वैक्सीन जिस प्रकार से।
चलिए सर, कम से कम जनता को परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। देखिए, सवाल कुछ भी हो, वैक्सीन को लेकर जो भी बयानबाजी की जा रही हो, चिंता सभी को है, चाहे वो सत्ता पक्ष हो, विपक्ष हो, राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो। लेकिन इतना तय है कि डोज आ रही है वैक्सीन की लगातार सर, केंद्र सरकार की तरफ से, कल भी उम्मीद है कि आ जाएगी और जो प्रक्रिया चल रही है वो निरंतर जारी रहेगी, इसलिए प्रदेश की जनता को कम से कम परेशान होने की इसे लेकर जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए, इसी के साथ Big Fight Live में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन एक और।